लास्ट टाइम हम लोगों ने नॉर्मेटिव Ethics के ऊपर चर्चा किया। आज हम मेटाफिजिक्स के ऊपर थोड़ी सी चर्चा करेंगे। थोड़ी सी चर्चा इसलिए मैंने कहा क्योंकि आ, हम लोग तो एडवांस Ethics या Meta Ethics के ऊपर पूरे साल भर का कोर्स किए हैं, तो उतनी चीज़ें आपके लिए उपयोगी नहीं है। देखिए, फर्स्ट वर्ल्ड वार के पहले 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में दर्शन जगत में एक बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ, और वो परिवर्तन था कि एक नई तरह की फिलॉसफी का जन्म हुआ जिसको हम एनालिटिकल फिलॉसफी या लिंग्विस्टिक फिलॉसफी के नाम से जानते हैं। और प्रारंभ में तो ये माना जाता था कि दर्शन का कार्य है वो it is search for truth and to solve the problem of life and world. ये दो टारगेट थे दर्शन के। पहला टारगेट ये था कि सत्यता की खोज करना, और दूसरा ये था कि जीवन और जगत की समस्याओं को सुलझाना। लेकिन 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में दार्शनिकों ने यह महसूस किया कि ये दोनों ही काम वैज्ञानिकों का काम है, दार्शनिकों का नहीं। अर्थात सत्यता की खोज करना और जीवन और जगत की समस्याओं को सुलझाना ये वैज्ञानिकों का कार्य है, दार्शनिकों का कार्य नहीं। दार्शनिकों का कार्य केवल और केवल ये है कि जीवन और जगत से संबंधित भाषा का स्पष्टीकरण करना, टू क्लेरिफाई the ambiguity और कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ लैंग्वेज। इसका प्रभाव नीतिशास्त्र पर भी पड़ा और नीतिशास्त्र में भी एक नया डायमेंशन ने जन्म लिया जिसको हम Meta Ethics या एनालिटिकल Ethics या एडवांस्ड Ethics के नाम से जानते हैं। तो ये तीनों नाम समानार्थक अर्थ में यूज होते हैं, चाहे आप इसे एनालिटिकल Ethics कहिए, विश्लेषणात्मक नीतिशास्त्र, चाहे आप इसको Meta Ethics कहिए, अधिनीतिशास्त्र, और चाहे इसको एडवांस्ड Ethics कहिए, उन्नत नीतिशास्त्र। इन तीनों का जन्म, या तीनों एक ही हैं, इनका जन्म एनालिटिकल फिलॉसफी के साथ साथ होता है। और अब ये माना जाने लगा इथिक्स के क्षेत्र में, पहले तो ये था कि दार्शनिकों का जो नीति शास्त्री हैं उनके दो काम हैं। पहला काम ये है कि नैतिक मापदंड की स्थापना करना, जिसे आप कोड ऑफ कंडक्ट कहते हैं, और दूसरा कार्य ये था कि उन मापदंडों के आधार पर व्यक्ति के आचरण का मूल्यांकन करना और मूल्यांकन कर करके ये बताना कि कौन सा कार्य शुभ है, कौन सा कार्य अशुभ है। एनालिटिकल फिलोसफी का प्रभाव इधर भी पड़ा। और अब नीति शास्त्रियों ने कहा कि देखिए, हमारा काम नीतिज्ञों के काम से अलग है। हमारा काम नैतिक आदर्शों की स्थापना करना नहीं है, मापदंडों की स्थापना करना नहीं है, और नहीं व्यक्ति के आचरण का मूल्यांकन करना है। ये काम नीतिज्ञों का है, मोरलिस्ट का है, नीतिशास्त्रियों का या मोरल फिलोसोफर्स का नहीं है। मोरल फिलोसोफर्स का जो कार्य है या इथिसिस्ट का जो कार्य है, नीतिशास्त्री, इनका जो कार्य है कि नैतिक शब्दों, मोरल टर्म्स और कॉन्सेप्ट्स, अवधारणाओं का एनालिसिस करना। आप जानते ही हैं कि तीन शब्द ऐसे हैं जिनको नैतिक शब्द या मोरल कॉन्सेप्ट के अंतर्गत रखा जाता है। गुड, शुभ, उचित, राइट और कर्तव्य, ड्यूटी। शुभ, उचित और कर्तव्य, इन शब्दों का अर्थ क्या है, इसका विश्लेषण करना। और दूसरा काम ये हो गया कि जब हम मोरल जजमेंट की बात करते हैं, नैतिक निर्णय की बात करते हैं, तो नैतिक निर्णयों के स्वरूप का स्पष्टीकरण करना कि हमारा जो निर्णय है वो कॉग्निटिव है या नॉन कॉग्निटिव है, इस बात का निर्धारण करना ये नीतिशास्त्रियों का कार्य हो गया। और इस प्रकार मोरलिस्ट और मोरल फिलोसोफर या इथिसिस्ट के बीच क्लियर कट अंतर किया गया। यही प्रश्न शायद सिविल सर्विसेज में भी पूछा है कि what is distinction between moralist and moral philosopher और इथिसिस्ट। तो आपके मन में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि जो नीतिज्ञ होते हैं उनका कार्य होता है कोड ऑफ कंडक्ट्स की स्थापना करना, आचार संहिताओं का को बनाना और लोगों को उन आचार संहिताओं का अनुपालन करने के लिए इन्फ्लुएंस करना, प्रेरित करना, इनकरेज करना, ये मोरलिस्ट का काम है। जैसे गांधी जी को आप कहेंगे कि वो मोरल फिलोसोफर नहीं थे, मोरलिस्ट थे। भगवान बुद्ध मोरल फिलोसोफर नहीं थे, बल्कि वो मोरलिस्ट थे। महावीर स्वामी मोरलिस्ट थे, आचार्य शंकर मोरलिस्ट थे, स्वामी विवेकानंद जी मोरलिस्ट थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ये मोरलिस्ट थे। इन लोगों का कार्य होता है कि समाज को चलाने के लिए कुछ नैतिक आदर्शों की स्थापना करना और उस तक चलने के लिए लोगों को प्रेरित करना, ये नीतिज्ञों का काम है, ये मोरलिस्ट का काम होता है। लेकिन नीति शास्त्रियों का जो कार्य होता है, न तो मानकों की स्थापना करना है और न ही उस तक चलने के लिए लोगों को प्रेरित करना है, बल्कि इनका केवल और केवल दो कार्य है, नैतिक शब्दों का विश्लेषण करना और नैतिक निर्णयों के स्वरूप का स्पष्टीकरण करना, ये दो उनका कार्य है। अब हम पहले को लेते हैं कि नैतिक शब्दों के स्पष्ट का, आ, स्वरूप का स्पष्टीकरण करना या विश्लेषण करना। अब मान लीजिए हम गुड शब्द को लेते हैं, शुभ, तो इसके कई संदर्भों में कई अर्थ होते हैं। जैसे हम कहते हैं कि योर कंडक्ट इज गुड, तो यहाँ गुड का शब्द अलग अर्थ हो गया। जब हम कहते हैं कि योर शर्ट इज गुड, तब यहाँ पर हम गुड शब्द का प्रयोग अलग अर्थ में करते हैं। जब हम आचरण के मूल्यांकन के लिए करते हैं गुड शब्द का प्रयोग, अच्छा शब्द का प्रयोग, तो ये नैतिक हो जाता है। और जब हम इसका प्रयोग किसी चीज़ का वर्णन करने के लिए करते हैं तो वो एमोरल हो जाता है, निर्नैतिक हो जाता है। इसी प्रकार जब हम नैतिक निर्णयों के स्वरूप की चर्चा करते हैं तो नैतिक निर्णयों के स्वरूप के संदर्भ में प्रश्न उठता है कि जो नैतिक निर्णय है वो संज्ञानात्मक है, कॉग्निटिव या नॉन कॉग्निटिव है। अर्थात जो मोरल जजमेंट होते हैं, इसके लिए दो तरह का उत्तर दिया गया। कुछ लोगों ने यह कहा कि जो मोरल जजमेंट होते हैं वो कॉग्निटिव होते हैं, संज्ञानात्मक होते हैं।
और यहीं से संज्ञानवाद की स्थापना हुई। जबकि कुछ दार्शनिकों ने कहा कि जो मोरल टर्म्स होते हैं वो असंज्ञानात्मक होते हैं, नॉन कॉग्निटिव होते हैं। अब थोड़ी सी इसकी चर्चा कर लेते हैं। देखिए, जब संज्ञानात्मक का मतलब होता है कि वो फैक्चुअल होता है, फैक्चुअल, तथ्यात्मक। तो कुछ दार्शनिक हैं वो ये मानते हैं कि जो मोरल जजमेंट होते हैं वो भी फैक्चुअल होते हैं, वो किसी चीज़ का वर्णन करते हैं, वो तथ्यात्मक होते हैं। जैसे जब हम कहते हैं कि हाइड्रोजन का ऑक्सीजन से रिएक्शन करने पर जल बनेगा, तो हमारा यह स्टेटमेंट फैक्चुअल स्टेटमेंट है और इसके ट्रूथ और फॉल्सिटी का हम निर्धारण कर सकते हैं। इसी प्रकार जब कोई मोरल जजमेंट देते हैं हम, तो मोरल जजमेंट भी फैक्चुअल होता है और उसकी ट्रूथ और फॉल्सिटी को बताया जा सकता है। इसको संज्ञानवाद कहते हैं। लेकिन जो नॉन कॉग्निटिविज्म है और संज्ञानवाद, इसमें माना गया कि देखिए जो मोरल जजमेंट हम देते हैं वो फैक्चुअल नहीं होता है, इसे हम सत्य असत्य नहीं बता सकते, बल्कि जो मोरल जजमेंट होता है वो हमारी भावनाओं को अभिव्यक्त करता है। It express our emotions. और दूसरा क्या है, दूसरे में भी उसी तरह की भावनाओं को जागृत करता है या दूसरों को भी उसी तरह के कार्य करने या न करने के लिए प्रेरित करता है या दूसरों को उस तरह का कार्य करने या न करने के लिए परामर्श देता है। तो जो असंज्ञानात्मक है, इसमें माना गया कि जो मोरल जजमेंट होते हैं वो फैक्चुअल नहीं होते हैं, वो किसी चीज़ का वर्णन नहीं करते हैं, बल्कि वो हमारी भावनाओं को संप्रेषित करते हैं और इसलिए इसकी ट्रूथ और फॉल्सिटी को निर्धारित नहीं किया जा सकता है। हम ये नहीं कह सकते हैं कि मोरल जजमेंट सत्य होते हैं या असत्य होते हैं। हम ये कह सकते हैं कि आपका यह कार्य शुभ है, यह कार्य अशुभ है। जैसे आप उदाहरण से ये समझें कि आप यदि किसी से प्रेम करते हो और जिसे प्रेम करते हैं वो कहे कि आप कितना प्रेम करते हैं, तो आप क्या बताएंगे?
आप फैक्चुअल एनालिसिस नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये इमोटिव है, ये भावनात्मक है। उसी तरह असंज्ञाना, असंज्ञानवादी मानते हैं कि जो भी हम मोरल जजमेंट देते हैं वो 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 वर्णनात्मक नहीं होता है, वो तथ्यात्मक नहीं होता है, बल्कि वो इमोटिव होता है या प्रिस्क्रिप्टिव होता है, जो हमारी भावनाओं को अभिव्यक्त करता है और उसी तरह की दूसरों में भी भावनाएं प्रेरित करता है। और इसी मान्यता के आधार पर संज्ञानवाद और असंज्ञानवाद के भी अलग-अलग क्लासिफिकेशन हो गए। ज़्यादा डिटेल में चर्चा हम नहीं कर पाएंगे, लेकिन आप संक्षेप में ये समझिए कि जो कॉग्निटिविज्म है इसके भी दो भेद हो गए, एक नेचुरलिज्म और दूसरा नॉन नेचुरलिज्म, या नेचुरलिस्टिक और नॉन नेचुरलिस्टिक, प्रकृतिवादी और निर्प्रकृतिवादी। प्रकृतिवादी जिसमें बेंथम हैं, मिल हैं, आर बी पेरी हैं, जॉन डीवी हैं, इन लोगों ने कहा कि जो मोरल टर्म्स हैं, नैतिक पद हैं, इसको हम आ, अनुभवात्मक शब्दों के माध्यम से अभिव्यक्त कर सकते हैं। जैसे कोई कहता है कि यह कार्य शुभ है, इसका मतलब ये है कि ये हमारे लिए सुखद है। तो नैतिक शब्दों को अनुभवात्मक शब्दों के माध्यम से अभिव्यक्त कर लेना ये प्रकृतिवादी कहलाए। और निर्प्रकृतिवादी जिसमें जी मूर हैं, एच ए पिचर्ड हैं, डब्ल्यू डी रॉस हैं, इन लोगों का मानना था कि जो मोरल टर्म्स होते हैं उन मोरल टर्म्स को किसी भी अनुभवात्मक कथन के माध्यम से या शब्द के माध्यम से हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो सरल हैं, अविभाज्य हैं, अविश्लेष्य हैं, और जब हम उनका अनुभवात्मक शब्दों के माध्यम से एक्सप्रेशन करते हैं, उन्हें बताते हैं, तो वहाँ पर एक दोष आ जाता है। और इसी को आ, मूर ने नेचुरलिस्टिक फैलेसी का नाम दिया, प्रकृतिवादी दोष। ये प्रकृतिवादी दोष ये है, जैसे इन्होंने कहा कि शुभ को सुख के माध्यम से हम डिफाइन कर सकते हैं, और मूर कहते हैं कि नहीं, शुभ को शुभ ही कहा जा सकता है, क्योंकि शुभ को किसी अनुभवात्मक शब्द के माध्यम से एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं। इसलिए यदि कोई पूछे कि शुभ क्या है, तो मैं यही कहूँगा कि शुभ शुभ है। शुभ की परिभाषा हो सकती तो मैं ये कहूँगा कि शुभ की परिभाषा नहीं हो सकती, क्योंकि शुभ एक निर्प्राकृतिक है और अनुभव सुखद कहना, आनंददायक कहना, ये अनुभवात्मक है। इसीलिए हम शुभ को सुख के माध्यम से एक्सप्लेन नहीं कर सकते, डिफाइन नहीं कर सकते हैं। इसी प्रकार जो नॉन नेचुरलिस्टिक थे, इसके दो मेजर क्लासिफिकेशंस हो गए हैं। एक तो इमोटिविज्म के नाम से जाना गया, जिसे हम संवेगवाद कहते हैं, और दूसरा प्रेस्क्रिप्टिविज्म के नाम से जाना गया, जिसे हम परामर्शवाद कहते हैं। संवेगवाद जिसमें बहुत बड़ा नाम है एजे एयर का, और इसी संवेगवाद को आगे बढ़ाने का काम सी एल स्टीवेंसन करते हैं। हम थोड़ी थोड़ी चर्चा कर रहे हैं। देखिए, एयर और स्टीवेंसन ये दोनों संवेगवादी हैं, लेकिन एयर कहता है कि जो नैतिक निर्णय होता है वो संवेगात्मक होता है। इसमें दो उद्देश्य होते हैं, एक तो अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त करना और दूसरा यह है कि आप में भी उसी तरह की भावना को जागृत करना। तो जो नैतिक निर्णय होते हैं उनके दो उद्देश्य हो गए, अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त करना और दूसरे में उस तरह की भावनाओं को जागृत करना। लेकिन स्टीवेंसन कहते हैं कि नहीं, अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त करना ये तो है, लेकिन दूसरे में उसी तरह की भावना जागृत नहीं करना, बल्कि दूसरों को भी वैसा ही करने के लिए प्रेरित करना। जैसे कोई कहता है कि मैं अमुक चीज को पसंद करता हूं, इसका मतलब कि I approve it and you should also approve it, इसका मैं अनुमोदन करता हूं और आप भी इसका अनुमोदन करिए। अर्थात इसमें केवल दूसरे के अंदर भावनाओं को जागृत नहीं करते हैं, बल्कि उससे, उससे ये अपेक्षा रहते हैं कि तुम भी ऐसा ही करो। जैसे किसी ने कहा ना कि चुन साहिबा चुन, मैंने तुझे चुन लिया, तू भी मुझे चुन, सुन, चुन साहिबा चुन। तो देखिए यहाँ पर जो ये कह रहा है वो केवल आपके अंदर भावना जागृत नहीं कर रहा है। भावना जागृत करना तो ये हो गया कि हम दिल दे चुके सनम, तो दिल दे चुके सनम, तो यहाँ पर अपनी बात कहा और आपके अंदर उसी तरह की भावना जागृत कर रहा है। लेकिन एस्टिमेशन कहता है कि नहीं, ये प्रेरित कर रहा है उस तरह का कार्य करने के लिए कि मैं अप्रूव करता हूं, अनुमोदन करता हूं और आप भी इसका अनुमोदन करिए। अब इसके ऊपर बहुत लंबा डिबेट हो जाएगा, क्योंकि स्टीवेंसन उसको एक पक्ष को इमोटिव और दूसरे को डिस्क्रिप्टिव कहते हैं, लेकिन उधर हम नहीं जाएंगे।
और जो दूसरा दृष्टिकोण डेवलप हुआ जिसे हम प्रिस्क्रिप्टिविज्म या परामर्शवाद के नाम से जानते हैं, इसमें भी दो तरह के दार्शनिक आए, एक तो आर एम हेयर आए और दूसरा पी एच नॉवेल स्मिथ आए। इन लोगों ने कहा परामर्शवाद में कि नहीं, जो मोरल जजमेंट होते हैं वो मोरल जजमेंट आदेशात्मक नहीं होते हैं जैसा सी एल स्टीवेंसन कर रहा है, बल्कि मोरल जजमेंट होते हैं वो एक मार्गदर्शक के रूप में होते हैं। और मार्गदर्शक का मतलब ये होता है कि वो स्टैंडर्ड स्थापित करते हैं और हमको भी वैसा करने के लिए निर्देश करते हैं, परामर्श देते हैं कि आप भी इसको फॉलो करिए। क्योंकि आर एम हेयर कहता है कि यदि स्टीवेंसन की तरह आदेशात्मक मान लोगे तो आदेश में फ्रीडम ऑफ विल खंडित हो जाएगा, और फ्रीडम ऑफ विल ही इथिक्स की मूल मान्यता है, उसे बचाना बहुत ज़रूरी है। इसलिए यदि हम फ्रीडम ऑफ विल को मानेंगे तो हम यही कह सकते हैं कि जो मोरल जजमेंट होते हैं वो एक मार्गदर्शक होते हैं, वो एक आइडियल्स होते हैं जो हमें करने या न करने के लिए परामर्श देते हैं। आ, अब इस पर बहुत लंबा डिबेट है, उधर नहीं जाएंगे। हालांकि आगे चल कर के पीएच नॉवेल स्मिथ ने इसमें थोड़ा सा परिवर्तन किया और पीएच नॉवेल स्मिथ कहता है कि ये जो मोरल जजमेंट होते हैं वो केवल प्रिस्क्रिप्टिव ही नहीं होते हैं, परामर्शात्मक ही नहीं होते हैं, बल्कि ये चेतावनी भी देते हैं, ये प्रशंसा भी करते हैं, ये निंदा भी करते हैं, ये मूल्यांकन भी करते हैं, ये आलोचना भी करते हैं। और इसका आधार था रोमन का देवता जेनस। एक रोमन में देव हुए जेनस, और जेनस में माना जाता है कि उनके कई चेहरे हैं। उसी तरह पी एच नॉवेल स्मिथ कहते हैं कि जो मोरल जजमेंट होते हैं उस मोरल जजमेंट के कई फंक्शन हैं, उसके कई कार्य हैं, और उसे केवल परामर्श तक सीमित कर देना उचित नहीं होगा। आ, संक्षेप में इतना करा मैंने। इसके बाद जो मेरा नेक्स्ट लेक्चर होगा वो अप्लाइड एथिक्स या प्रैक्टिकल एथिक्स और प्रोफेशनल एथिक्स के ऊपर होगा। इसको बहुत डिटेल में मैंने चर्चा इसलिए नहीं किया क्योंकि सिविल सर्विसेज में आ, बहुत ज़्यादा इससे क्वेश्चन पूछने की संभावना नहीं रहती, लेकिन प्रैक्टिकल या अप्लाइड एथिक्स बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है फिलोसफी में और उससे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं जिसकी चर्चा हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you.